नमस्कार दोस्तों, HP GK hub YouTube channel में स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, junior office assistant IT post code नौ सौ उनतालीस की कंप्यूटर सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम जो है क्लास चौदह को डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले हमने तेरह क्लासें ऑलरेडी डिस्कस कर रखी हैं, अगर आपने अभी तक नहीं देखी हैं तो मेक श्योर प्लेलिस्ट में जाकर आप उन्हें देख लें। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करूं उससे पहले आपके लिए छोटी सी जानकारी देना चाहूँगा। अगर आप जो हैं JoaIT के लिए special notes, MCQs, mock test, topic wise video course लेना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए WhatsApp नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। WhatsApp नंबर है eight two seven eight seven two three seven one five. तो चलिए दोस्तों, कंटिन्यू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो जो फर्स्ट question पूछा है, what will be the value return by M S Excel formula. तो यहाँ पे एम एस एक्सेल का फार्मूला दिया है, तो आपको इसकी वैल्यू बतानी है। तो दोस्तों, इक्वल टू का साइन है, आपको पता है एक्सेल में इक्वल टू का साइन जो है पहले लगता है किसी भी फंक्शन को यूज़ करने के लिए। तो यहाँ पे जो है कन्वर्ट फंक्शन यूज़ किया है और 102 को F से C में कन्वर्ट करना है, ठीक है, यानी कि फ़ारेनहाइट से सेल्सियस में कन्वर्ट करना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा फर्स्ट question का ऑप्शन सी जो है करेक्ट होगा, thirty eight point eight eight eight, ठीक है। नेक्स्ट question है, what will be the value return by M S Excel formula. तो यहाँ पे भी कन्वर्ट का फॉर्मूला दिया है और आपने जो है 10 किलोमीटर को माइल में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो सेकंड question का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है, 6.21 माइल, ठीक है। आगे हम नेक्स्ट question की बात करें, what will be the value return by M S Excel formula. तो यहाँ पे आपने बताना है कि ये फॉर्मूला क्या वैल्यू आपको रिटर्न में देगा। 180 इंच को आपने फीट में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा 15। ओके, आगे हम नेक्स्ट question की बात करें। नेक्स्ट जो आपका question है यहाँ पे, what will be the value return by M S Excel formula. तो यहाँ पे आपने बताना है ये कौन सी वैल्यू रिटर्न करेगा। यहाँ पे कन्वर्ट जो फंक्शन यूज़ किया है और 75 को इंच से मीटर में कन्वर्ट करना है। तो जो फोर्थ question है उसका करेक्ट आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा 1.9, ठीक है। नेक्स्ट question है, what will be the value return by M S Excel formula. Convert और यहाँ पे 100 दिया है, इंच से आपने सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा 254 होगा, ठीक है। ऑप्शन बी will be, जो आपका ऑप्शन बी है वो करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट question है what will be the value return by Excel formula. तो यहाँ पे कन्वर्ट फंक्शन यूज़ किया है और 175 को एलवीएम से केजी में कन्वर्ट करना है। एलवीएम मीन्स यहाँ पे आपका इसे हम पाउंड कहते हैं, ठीक है, और ये मास के लिए यूज़ किया जाता है। और एल वी एफ भी होता है वो जो आपका फोर्स के लिए यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों आपने पाउंड से केजी में कन्वर्ट करना है तो 175 का जो आंसर होगा यहाँ पे कन्वर्ट होके वो हो जाएगा आपका सी ऑप्शन, ठीक है, सी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा सिक्स्थ का। ओके, नेक्स्ट question की हम बात करें तो यहाँ पे फंक्शन दिया है एक्सेल का, तो आपने इसका आंसर बताना है। फाइव को जो है, जो आपका फाइव गैलन है उसको आपने यहाँ पे लीटर में कन्वर्ट करना है। तो इसको आपने यहाँ पे कन्वर्ट करना है गैल से I L में। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा सेवन का, वो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, eighteen point nine two. Okay, next question है, यहाँ पे फॉर्मूला पूछा एक्सेल का, what will be the value return by Excel formula. तो कन्वर्ट आपने 100 इंच को एम एम यानी कि मिलीमीटर्स में कन्वर्ट करना है। तो दोस्तों आठवें का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी होगा पच्चीस सौ चालीस, दो हज़ार पाँच सौ चालीस। ओके, नेक्स्ट question की बात करें, what else is a command interpreter called. ठीक है, तो कमांड इंटरप्रेटर को हम क्या कहते हैं, नाइन का ऑप्शन सी करेक्ट होगा, हमें इसे शेल भी कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट question है when does page fault occur. तो पेज फॉल्ट कब अकर होता है, तो इसका करेक्ट आंसर सी होगा, जब पेज जो है प्रेजेंट नहीं होता memory, the page does not present in memory. Okay, eleventh question है आपके पास, by using which of the following options the border of table can be collapsed. तो आपने जब कोलैप्स करना है केबल टेबल में बॉर्डर का, तो आप कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट फॉर्मेट होगा ऑप्शन बी होगा, बॉर्डर और कोलैप, यहाँ पे आपका ये बी वाला ऑप्शन जो है यूज़ किया जाएगा। ठीक है, आगे हम नेक्स्ट question की बात करें, बारहवां question, which attribute you will use to TD tag to merge two, two cells horizontally. अगर आपने टीडी टैग में जो है दो सेल को मर्ज करना है हॉरिजॉन्टली, तो आप कौन सा टैग यूज़ करेंगे। तो दोस्तों कॉल स्पैन जो है आप इक्वल टू टू यूज़ करेंगे, ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट question की बात करें, which on one of the following tags is use to add caption in a table. तो अगर आपने टेबल में कैप्शन को ऐड करना है तो आप जो है कैप्शन टैग का यूज़ करेंगे, ठीक है। ऑप्शन सी जो है करेक्ट हो जाएगा और ये टेबल के बाद जो है फर्स्ट टैग आता है। नेक्स्ट question है, each cell of the table can be represented by using. तो जो आपका सेल होता है वो रिप्रेजेंट किया जाता है टेबल में, तो किसमें रिप्रेजेंट किया जाता है दोस्तों, वो किया जाता है टी टी डी टैग में, यानी कि table data. Okay, next question है, in M S Excel the cells A one contains forty five, B sorry A five contains forty five, B five contains fifty five और सी कंटेंस टेन और D five contain one hundred fifteen and E five contains five hundred fifty five और एफ कंटेंस 255। तो दोस्तों आपके पास यहाँ पे सेल दिए हैं, ए ए फाइव में आपकी 45 वैल्यू है, बी फाइव में आपकी 55 वैल्यू है, सी फाइव में आपकी 10 है और डी फाइव में आपकी 115 है, ई फाइव में आपकी 555 है और एफ फाइव में आपकी दो सौ इक्यावन है। तो यहाँ पे पूछा है कि एम एस एक्सेल जो का जो फंक्शन हमने यूज़ किया है इसमें कौन सी रिजल्ट जो आपको रिटर्न में देगा। तो यहाँ पे लार्ज फंक्शन का यूज़ किया है और ए फाइव से रेंज हमने एफ फाइव की डाली है और यहाँ पे तीन डाला है, यानी कि थर्ड लार्जेस्ट वैल्यू आप इनमें से आपको बतानी है। तो फर्स्ट जो आपकी फाइव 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 है यानी कि पाँच सौ पचपन है, सेकंड लार्जेस्ट जो है दो सौ इक्यावन है और जो आपकी थर्ड है वो एक सौ पंद्रह है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा फिफ्टीन का एक सौ पंद्रह। नेक्स्ट question है, यहाँ पे भी आपको एक्सेल का वैल्यू दी है, एक्सेल की सेम वैल्यू है, ठीक है। ए फाइव ए फाइव में आपकी पैंतालीस है, बी फाइव में आपकी पचपन है, सी फाइव में टेन है, आपकी डी फाइव में एक सौ पंद्रह है, ई फाइव में आपकी पाँच सौ पचपन है और एफ फाइव में आपकी दो सौ इक्यावन है। तो यहाँ पे जो एक्सेल फार्मूला है ये आपको क्या रिजल्ट जो देगा, ठीक है। यहाँ पे हमने स्मॉल का यूज़ किया है तो ए फाइव से एफ फाइव के बीच में आपको तीसरा तीसरा स्मॉलेस्ट नंबर बताना है, ठीक है। तो जो आपका थर्ड स्मॉलेस्ट नंबर होगा यहाँ पे वो होगा फिफ्टी फाइव, ठीक है। फर्स्ट आपका टेन है, सेकंड जो है आपका फोर्टी फाइव है, थर्ड जो है आपका फिफ्टी फाइव यानी कि पचपन होगा। ऑप्शन सी जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट question है, which of the following shortcut key is used to start a slide show from current show current slide. अगर आपने जो है करंट स्लाइड से अपनी स्लाइड शो को स्टार्ट करना है तो आप कौन सी की का यूज़ करेंगे? दोस्तों आप यूज़ करेंगे शिफ्ट के साथ साथ एफ फाइव, ऑप्शन बी जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। और अगर आपने बिगिनिंग से स्टार्ट करना है तो आप एफ फाइव की यूज़ करेंगे।
और अगर आपने न्यू फाइल बनानी है तो कंट्रोल एन करेंगे, और अगर आपने करंट फाइल में न्यू स्लाइड ऐड करनी है तो कंट्रोल प्लस एम यूज़ करेंगे। नेक्स्ट question है, which of the following is not the element associated with H T M L table layout. तो कौन सा एलिमेंट है जो कि आपका H T M L table layout से संबंधित नहीं है? तो 18 का आपका बी यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। ओके, स्पैनिंग होता है आपका, अलाइनमेंट होता है, साइज होता है, लेकिन कलर नहीं होता, ठीक है। नेक्स्ट question की बात करें, which of the following element is used for creating a separate table footer. तो अगर आपने टेबल में सेपरेट फुटर को क्रिएट करना है तो आप जो है एफ सॉरी टी फुटर का यूज़ करेंगे, ठीक है। 19 का ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, टी फुटर, ठीक है। फुटर जो है आपका वो आपके पूरे जो डॉक्यूमेंट होता है उसके फुटर के लिए यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट question है, in M S Excel the cell A one contains six, cell one A में सिक्स है, तो यहाँ पे जो फंक्शन दिया है ये आपको क्या रिजल्ट देगा, फैक्ट ए वन। तो दोस्तों फैक्ट मतलब फैक्टोरियल, तो आपने जो है फैक्टोरियल बताना है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ट्वेंटी का वो होगा ऑप्शन बी, ठीक है, सात सौ बीस। फैक्टोरियल का फॉर्मूला होता है एन, यहाँ पे फैक्टोरियल और n multiply by n minus one, ठीक है, एन माइनस वन वैल्यू से आपने एक एक लेस करना है और उनको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, तो 720 इसका आंसर होगा। नेक्स्ट question सेम है आपका, एक्सेल में ए वन आपका सेल है जिसमें माइनस सिक्स की वैल्यू है और इसका यहाँ पे फॉर्मूला दिया है फैक्ट ए वन, तो इसका रिजल्ट क्या आएगा दोस्तों, इसका रिजल्ट जो है एरर आएगा, और ये क्या एरर आएगा, नम टाइप का एरर आएगा। क्यों आएगा, क्योंकि जब आपकी वैल्यू माइनस में जाती है तो फैक्टोरियल में आपका नम टाइप का एरर आता है, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट question है, in M S Excel the cell A one contains zero point two, then what will be the result return by following Excel function. तो यहाँ पे आपके ए सेल ए वन सेल में 0.2 वैल्यू है, तो आपका जो यहाँ पे एक्सेल फंक्शन दिया है डिग्रीज एच वन, ये क्या रिटर्न करेगा दोस्तों, ये आपका यूज़ किया जाता है एंगल्स इन रेडियंस, ठीक है, रेडियंस में जब एंगल दिए होते हैं आपके, तो अगर आपको उनको कन्वर्ट करना है डिग्री में तो उसके लिए ही यूज़ किया जाता है। तो 0.2 का जो यहाँ पे आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, ठीक है, 11.45916, ठीक है।
नेक्स्ट question है, in M S M S Excel the function degrees और यहाँ पे पाई दिया है, तो ये फंक्शन आपका क्या रिजल्ट जो है रिटर्न में देगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर जो है ऑप्शन सी होगा, ये 180 डिग्री हमें रिटर्न देगा, ठीक है। नेक्स्ट question है, in M S Excel the cell G six contains nine and H six contains six. G six में नौ है और एच सिक्स में सिक्स है, तो यहाँ पे जो फंक्शन दिया है ये क्या वैल्यू रिटर्न देगा। एलसीएम हमने यहाँ पे लिया है और यहाँ पे रेंज दी है जी सिक्स से एच सिक्स तक, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा, ये आपको एलसीएम 18 देगा, ठीक है, 18। नेक्स्ट question है और ये लास्ट question है आज की क्लास का, in M S Excel the G cell G six contain nine, same value दी है, जी सिक्स में आपकी नाइन है और एच सिक्स में आपकी सिक्स वैल्यू है, तो यहाँ पे फंक्शन दिया आपका जी सी डी और यहाँ पे आपकी रेंज दी है, सॉरी इसमें रेंज जो है यहाँ पे रेंज होनी थी, ठीक है, रेंज दी है आपकी, या आप रेंज यूज़ कर सकते हैं या आप कॉमा लगा के भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे पूछा है कि आपका ये फंक्शन क्या वैल्यू रिटर्न करेगा, तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका आंसर होगा ग्रेटेस्ट कॉमन डिवीज़र का वो होगा थ्री, ठीक है, यानी कि ऑप्शन सी इसका करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आज के top most 25 most important questions जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, इंफॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। और आपको रिमाइंडर देना चाहता हूं, अगर आप फिर यहाँ पे JoAIT के लिए notes, special notes, mock test, M C Qs, topic wise video लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।